ओम नमस्षिवाय हरहर महादेव आपका बहुत-बहुत स्वागत है ज्यानी माता चैनल पे महाशिवरात्री की राथी भगवान शिव करोडो सूरियों के समान प्रभाव वाले जोतिरलिंग के रूप में प्रकट हुए थे जिसके बाद से हर साल फालगुल मास के कृष्ण पक्स की चतुरदसीतिती को महाशिवरात्री का त्योहार मनाने के पीछे दूसरी वज़े यह भी है कि मापारवती सती का पुनर जनम है मापारवती सिवजी को पती रूप में पानना चाहती थी इसके लिए उन्होंने सिवजी को अपना बनाने के लिए कई प्रयात्न किये लेकिन भोले नाथ प्रसंद नहीं हुए जिसके बाद मापारवती ने त्रियोगी नारैन से पांच किलोमेटर दूर गोरी कुंड में कटिन साधना की थी और सिवजी को मोह लिया था मापारवती की कटिन तपस्या से प्रसंद होकर भगवान शिव और मापारवती का विवा इसी दिन संपन हुआ था इसलिए जिन कन्याओं के विवा में देरी हो रही है वे भगवान शिव और मापारवती के इस पावन व्रत को करती हैं भगवान शिव जैसे वर्क की मनो कामना के लिए इस व्रत को रखती हैं एक बार भगवान शीव और मा पारवती कैलास परवत पर बैठे होते हैं। उसके पश्चात मा पारवती भगवान शीव शंकर से पूशती हैं ऐसा कौन सा स्रेष्ट एवं सरल व्रत पूजन है जिससे मृत्व लोग के प्राणी आपके कृपा सहजी प्राप्त कर लेते हैं। पश्वों की हत्या करके वह अपने परिवार को पालता था। वह एक शाहुकार कर रिनी था लेकिन उसका रिन समय पर नहीं चुका सका। शिकारी अगले दिन सारा रिन लोटा देगा यह वचन देकर बंदन से चूट गया। अपनी दिन चरिया की भाती वह जंगल में शिकार के लिए निकला। लेकिन दिन भर बंदी ग्रह में रहने की कारण भूख प्यास से वाकुल शिकार करने के लिए वह एक तालाव के किनारे बेल व्रक्ष पर पड़ाव बनाने लगा। बेल व्रक्ष के नीचे शिवलिंग था जो बिल पत्रों से ढखा हुआ था। पड़ाव बनाते समय उसने जो टहनिया तोड़ी वे संयोग से शिवलिंग पर गिरी। इस प्रकार दिन भर भूखे प्यासे शिकारी का व्रत भी हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्र भी शिकारी मैं घरबीनी हूँ शिग्र ही परशव करूँगी तुम एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे जो ठीक नहीं है। मैं अपने बच्चे को जान्म देकर शिग्र ही तुम्हारे सामने प्रस्तुद हो जाऊंगे। तब तक तुम मुझे माफ कर दो। शिकारी ने प्रत अनुस पर बान चड़ाया। तब उसे देख म्रगे ने विन्नम्रता पूर्वक निवेदन किया कि हे शिकारी मैं थोड़ी दिर पहले ही रितु धर्म से निवर्थ होई हूँ। मैं कामातुर विरहीनी हूँ। अपने प्रिय के खोज में भटक रही हूँ। मैं अपने पत गया। रातरी का आखरी पहर बीत रहा था। तब ही एक अन्यम्रगी अपनी बच्चों के साथ उदर से निकली। शिकारी के लिए यह स्वर्णम अउसर था। उसने धनुस पर तीर चड़ाने से कोई देर न लगाई। वह तीर छोड़ने ही वाला था कि म्रगी बोली। ही मैं ऐसा मूरख दिखता हूँ क्या। इससे पहले मैं दो बार अपने शिकार खो चुका हूँ। मेरे बच्चे भूग प्यासे तडप रहे होंगे। उत्तर में म्रगी ने फिर कहा जैसे तुम्हें अपनी बच्चों की ममता सता रही है। खीक वैसे ही मुझे भी इसलिए स सिर्फ बच्चों के नाम पर मैं थोड़ी देर के लिए जीवन दान मांग रही हूँ। है पारधी मेरे विश्वास कर मैं इनके पिता के पास शोड़कर तुरंत लोटने की प्रतिग्या करती हूँ। म्रगी का दीन स्वर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई। उसने उस म्रगी को भी जाने दिया। शिकार के अभाव में बेल व्रक्ष पर बैठा सिकारी बेल पत्र तोड़ तोड़ कर नीचे फेंकता जा रहा था। ओफटने को हुई। एक और हस्ट पुष्ट म्रग उसी रास्ते पर आया। शिकारी ने सोच लिया कि इसका शिकार वह अवश तो मुझे भी मारने में विलंबने करो ताकि उनकी वियोग में मुझे च्छन बर भी दुख ने सहना पड़े। मैं उन म्रिग्यों का पती हूँ। यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ चण जीवन दान देने की करपा करो। मैं उनसे मिलकर म्रिग ने कहा मेरी तीन पत्निया जिस प्रकार प्रतिग्या बद होकर गई हैं मेरी मिर्त्यू से अपना धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी अतै जैसे तुमने उन्हीं विश्वास पात्र मान कर छोड़ा है वैसे ही मुझे भी जाने तो मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने स प्रतिग्र ही उपस्तित होता हूं उपवास रात्री जागरन तथा सीवलिंग पर बेल पत्र चड़ने से शिकारी का हिंसक हरदय निर्मल हो गया उसमें भगवत शक्ति का वास हो गया था धनूश तथा बान उसके हाथ से सहजी छूट गए बगवान शिव की अनुकंपा स से उसका हिंसक हरदय कारूनिक भावों से भर गया वह अपने अतीत के कर्मों को याद करके पश्चाताप के ज्वाला में चलने लगा थोड़ी ही देर बाद म्रिग सै परिवार शिकारी के सामने उपस्तित हो गया ताकि वह उनका शिकार कर सके किन्तु जंगली पश्मों की ऐसी सत्यता सात्विक्ता एवं सामोहिक प्रेम भावना देखकर शिकारी को बड़ी गलानी हुई उसके नेत्रों से आसों की जड़ी लग गई उस म्रिग परिवार को ने मार कर शिकारी ने अपने कठोर हिर्दय को जीव हिंसा से सदा के लिए हटा दिया कोमल एवं न बना लिया देव लोग से समस्त देव समाज भी इस घटना को देख रहा था घटना की परेनिती होते ही देवी देवताओं ने पूश्प वर्षा की तब शिकारी तथम्रिग परिवार को मोक्ष प्राप्ध हुआ इस प्रकार महाशिवरात्री का यह पावन व्रत सभी मन तो पूर्ण होती है भगवान शिव के सिर पर चंद्रमा शुशोबित है चंद्रमा को मन और मस्तिस का कारक मना गया है कृष्ण पक्ष की चतुरदसी की रात में चंद्रमा के शक्ति लगभग पूरी तरय छीन हो जाती है जिससे तामशिक शक्तियां व्यक्ति के मन पर शूरी और तामशिक सक्तियों से बचाव होता है शंकर जी का रातरी से विशेश लगाव होने के कारण ही यही त्योहार शिवरातरी मनाये जाता है बगवान शंकर संगहार करता होने के कारण तमोगुण के स्वामी है रात्री के समय जीओं की चेतना छिन जाती है जीव निद्रा की देवी की गोद में सोने चले जाते हैं इसलिए रात को तमोगुण में कहा गया है यही कारण है कि तमोगुण के स्वामी देवता भगवान शंकर की पूजारात्री में विशेश फलदाई मानी गई है महाशिरात्री की यह पावन कथा आपको कैसी लगी प्लीज जरूर बताएं अगर आपको यह कारणी पसंद आई है तो कमेंट बोक्स में हर हर महादेव लिखना ने भूले